किसे नमसे question पूछा है, क्या AMP अभी भी उतना relevant है जितना पहले था, answer है no, उतना ज्यादा नहीं रहा, क्योंकि पहले क्या था, अगर आपको stories के अंदर आना है, अगर आपको discovery feature के अंदर आना है, तो आपको डालना ही पड़ेगा AMP, क्योंकि वहाँ पे उस time AMP AMP के अंदर ही सब प्लगिन है, story वाला बो दालो, तीक है, उसे आप story create करो, वहाँ पे भी आप देखोगे, आपको बहुत सारी reach मिलेगी, अभी एक नया feature है, test करके देखो, क्योंकि नुक्सान तो कुछ हो नहीं रहा, अभी चल रहा हो, चलता रहेगा, बाद में देख लेगे, AMP का देखो, एक नुक्सान था, बड़ा नुक्सान था, लुक खराब हो जाती थी, तो अभी क्या हो रहा है, बहुत सारे लोगों ने नौन-AMP वेमीर, बिना लुक खराब करे, fast कर दी है, अब Indies Education लेके चलो, हमारी website है, description में लिंक देखो, उसको आप फोन पे खो, AMP नहीं है, फिर भी वो fast है, कैसे fast है, क्योंकि वो optimize है, जो theme है, वो mobile optimize है, और fast है, तो मैं भी आपको recommend करूँगा, कि अब AMP उतना relevant नहीं रह गया, जितना पहले था, story नया है, उसको use करो,